नमस्कार दर्शकों, आज हमारे साथ देश के यशस्वी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी जुड रहे हैं, एक खास इंटर्व्यू में Time's Now और Time's Now नव भारत के दर्शकों के लिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोजी जी नमस्कार और बहुत धन्यवाद समय देने के लिए ताइमस नाव को भी बहुत बहुत नमस्कार और सर आप कैसे हैं केमचो केमचो लेकिन अब आदत साथ कफ हो गई मेरा एक प्राब्लम है बहुते हिंदी बोलने के आदत इतनी हो गई इटान में बसे तो शिकायद गरते थे कि आपके मुंन गजराती अच्छा नहीं लगता है भूट पांगला भी बोल रहे था प्रणा मंत्री सबसे पहले सवाल जो मैं पूछना चाहूंगी वो ये कि दो फेस के चुनाव तो हो चुके हैं आपका नामांकन और कुछ नामांकन भी दरते दरते चलते चलते हो गए हैं और आपका नामांकन कब हो रहा है और काशी से ये जो आपका नाता है ये काशी का नाता आपक का उत्तरप्ट देश में भेश से शुरू होता है जाते जाते इस में तो यह लांस फ्रेज में मेरा चुनाव है का और मेरी पार्टी ने फिर एक बार मुझे काशी के आउमेद्वार बनाने का ताइग किया है मैं लेकिन थोड़ा भाव को स्वेबन में राजनीतिक दर्शी से जो भी होगा मैं जब 2014 में काशी गया तो नामांकन के बाद क्योंकि वो लांस मोमेंट पाई हुआ तो मेरा काशी जाना तो नामांकन के बाद ऐसे ही मिडिया के लोगों ने में पकड़ा है तो मेरे मुण से ऐसे एक भाव निकल गया और दिन आप देखेंगे मेरा वह बिल्कुल मैं तैयार नहीं था अचानक यह मुझे पकड़ा था मैंने का देखेंगे न मैं यहां आया हूं न मुझे किसने भेजा है मुझे तो मां गंगा ने बुलाया है ऐसा मैंने 2014 लेकिन आज दस साल के बाद मैं पुरे भावुकता से कह सकता हूं कि उस समय मैंने कहा था कि मां गंगा ने मुझे बुलाया है आज मुझे लगता है कि मां गंगा ने मुझे गोर लिया है कि अभी दज साल बिद गया है काशी से इतना नाता जूड़ गया कि अब मैं कभी भी बोलता हूं तो ही कहता हूं मेरी काशी और इसलिए कि एक मा बेटे का जैसा हूं रिष्टा हूं मैं मेरी काश्य के साथ लोक गंत्र है ना मंकर भी भरेंगे लोगों से आशिरवाद भी मांगे गे और लोग आशिरवाद देंगे भी लेकिन यह रिष्टा जन प्रतिनी दिवाला नहीं है यह रिष्टा किसी और ही अनुभूती कहा है जो मैं फिल करता हूं और इसलिए उम्मीद्वार ना मांकर चुनाव लोग कंत्र के प्रक्रिया हैं पुरी करेंगे परियरिष्टा मा बेटे का जी और आपने इसका मतलब सेवा भी मा के तोर थो की फिटूर्श कोशी ना विकार सído है कर अफ़िली हुद अब लेकिन अपने आपको कभी बी इह मैंसुश नहीं किया कि मेंखा से थिप्षु रात का है इस फैकल न नहीं grip सब्सक्राइब कर सकते हैं तो समय निकालेंगे आप पोड़ा मानते हैं कि समय के हिसाब से बढ़ा इंट्रेस्टिक बढ़ा बज्यदर सवाल पूछा कि 2014 में सपत समारो था तो वह राष्पति भूं गया प्रणुमकर जी साब से बात करनेंगे तो मैंने का इच्छा है अगर आपको सुविदा हो क्योंकि यह कारकम तो राष्पति जीका होता है बहार करेंगे तो अच्छा होगा तो वह जो समय लोगों ने मुझे बताया था बढ़े साब दीन में करना अच्छा होगा तो वह समय तो दूप बहुत होती है तो मैंने का कैसे करेंगे तो तो पर शाम को करेंगे तो अच्छा होगा तो ठीक हो कर लीजिए तो शाब कुट्ता हुआ उससे में आपने देखा अख्मारों में बहुत आर्टिकल चपते थे इंटर्वी चपते थे यह मूर्थ्विक नहीं है मोदी जी गलत कर रहे हैं यह इसका कोई उपाही भी नहीं शास्त्रों में वह भाद्दी बाती का मुझे भी काफी लोग के बीच में थोड़ा समय था तो मुझे पर भी दभाव डालने लगे बना का देखिए नागपती भवन का जो प्रॉब्लम है वो धूप का है और मेरा काम है उनको एड़्जेस्ट कर रहा है मेरा काम नहीं मैं देड़े करूं तो उस लुप से वह न करेक्शन का समय उसमें से दो फेज का हिस्सा तो चला गया मतलब अगर आप माने की साथ पेपर आप दे रहें इंग्जाम में तो दो के आपने भर दिये तो प्रदानमंत्री जी क्या अभी भी यह मान रहें कि वह 400 का टार्गेट अचीव हो जाएगा मुझे अभी भी समझ आज नहीं आ रहा है कि आप लोग अच्छा होता है आप लोग मेहने पहले मेरा इंटर्यूव कर लिए होता है मैं ठीक से बता देता आपको आप यह तो देखें आज हमारा सिटिंग एंपी कितने है कि कभी यह तो दिमांग खपागी है हम 2019 में जीत किया है तम एंडी है कुछ था है फिर यह आंद्रे की पार्टिकर पाटी और उडिसा की वह हमेशा हमारे साथ रहे तो वह करीब 35 लोग है फिर नॉर्दीस के लोग हमारे साथ रहे हमेशा है तो हम अल्रेडी इन्हें फॉंक्शनल वे में कहें एंडी प्लस इसको कहें तो हम 400 से करीब करीब थे अल्रेडी हम पार्लामेंट में 400 थे यह लोगों को क्यों असरे हो रहा है कि 400 400 400 ठीक है कि शब्दों में आया लेकि रियालिटी यह है कि हम अल्रेडी 2014 से 19 करीब करीब 400 MPs के सहयोग से ही समसुद चला है यह नंबर आप सही बता रहे हैं लेकिन बीजेटी से एक अलाइंस की बात हुई जो थोड़ी दूर चली और फिर रह गई तो अलाइंस नहीं रही पर सपोर्ट जरूर रहा है लेकिन प्रधान मंत्री जी सवाल अगर पॉलिटिक्स पर पूछूं तो बीजेपी का आरोप है कि कॉंग्रेस का घोषना पत्र बहुत ही डिवाइसिव है हाला कि कॉंग्रेस आलोचना करती है बीजेपी की ये कहके कि आप दो और दो बाइस बनाने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि चाहे वो वेल्थ रीडिस्टिब्यूशन हो या इनहेरिटेंस टैक्स हो ऐसी कोई भी बात उनके मैनिफेस्टों में नहीं है ये कही ना कहीं बीजेपी लोगों में दर फैला रहे हम सीए का कानून लाए साब साब लिखा हुआ है साब साब कहा गया है न बोलने में किसीने गलती की है न लिखने में गलती की है ये न देश के कानून में कोई गलती है सीदा सीदा वो कानून देने के लिए हैं उसमें कहीं पर भी सिदीजेंसिब लेने का नहीं है दो साल हो गए हैं कॉंग्रेस पार्टी जो जूट फैला रही है या कभी आपने उसका फैट चेक किया क्या किभी पाट साला में उनके कपड़े उता रहे गया क्योंकि जूट इतना चला दे जब कि हम उनके एक-एक स्टेट्मेंट देख लीजिए अब जैसे ये इन्हेरेटन टेक्स की बात लेका है कोई मुझे बनाई है दुनिया के किसी भी डेवलपिंग कंट्रीज में इस प्रकार का प्रहुप हो आए क्या है अब साम्यवादी विचारदार के बाद छोड़ दीजिए इनके गोशापत्र में और उनकी स्पीचीज में जो बाते हैं आ अगल रहे हैं और पहले जो मनमौन सिक बोरा हैं मनमौन सिक जेने दो बार पब्लीक है कि इस पर पहला हाँ मुसल्मानों का है और जब फिर आप सरभे करने की बात करते हैं है फिर कहते हैं कि हम सब ले लेंगे और बाट देगे जब आप ले लेंगे और बाट देंगे की बात करेंगे तो फिर वो किसको देंगे जो मनमुन सी के कहा तो उनको देंगे तो साप साप जो बाते होती हैं कि ये अलग-अलग डॉट्स को जब बिठाते हैं तो रती भर्मी मेरी बात में क्षिय तक दैब धावर उनके शब्द उनका लिखी मिननाएं 90 के बाद उन्होंने अब तक किये गए गए सेने सच्चर Ichust तेस हमें वो इस बार मैंने उनको खुल कर के बेनकाप किया है इसलिए वर्ना जब उस पाने के लिए जाना हो तो वो यही भाशां बोलते हैं दूसरे वोट लेने जाते हैं तब नूट्रल हो करके बोलते हैं तो दोगलापन उनके हमत होनी चाहिए हम साहलों तक राम मंदिर क लेकिन दूसरे अख़बारों के हेडलाइन राममंदीर होती थे पुद्दिन की टीवी डीएट राममंदीर होती थे और फिर चर्चा में होता था तारिष नहीं बताएंगे दजियां उड़ा देते या हम गरीबों के लिए उजनाय कर आते थे एक शब्द इस डेश के मिडिया में कभी चर्चा में नहींया चर्चा में नहीं चर्चा में 3 चीजłeं रखुए गई कि आज कॉंग्रेस के बच्छाओं में मिडिया ने क्यों काम करने की जरूत है कोई कारण नहीं है यह मिडिया का काम था कि उनके पांच मैनिफेस्टों लेकर करके अनालिसिस किया जाए और उनके इरादों का उनकी भाषाओं का उनकी बातों का अब देखिए संविधान इस देश में संविधान का स्पिरिट पैदा करना चाहिए और आप ऐसा तो नहीं कि जिर्फ वकीलों और जजीच के लिए ही संविधान हो गई संविधान देश के कौमन में से जूड़ना चाहिए इन्हों ने संविधान की कभी परवा नहीं की जब मैंने पार्लामेंट में प्रस्ताव लाया कि हम संविधान दिवस मनाना चाहते है खरगे जी ने खूद दिने पार्लामेंट में विरोध किया उनका भाषण है उन्हो आने वाली पीडियों को उसके प्रतियों सद्धा का भाव पैदा करना चाहिए स्कूल कोले डिवेट सब जगा भी चर्चाव नहीं जब उसका महत्में बढ़ाएंगे तो फिर मैंने कहा कि जब उसके 60 साल हुए थे समिधान के तब भारत ने इसको अच्छे ढंग से मनाना च जिए था जब 60 साल हुए तो मैंने बड़े शांस से यह समिधान दिवस मनाया और हाथी के उपर अंबाडी में मैंने समिधान रखा और मैं नीचे पैदल चलता था मुखे मंद्री और मैंने सुर्ण नगर में बहुत बड़ा उसकी यात्रा निगा लोकों की समिधान के प् लगातार कोई बताएं हमारे मैनिफेस्टर में कहीं लिखाएं क्या है हमारे भाशन में कहीं निकलाएं क्या है कोई किसी कारकादा ने किसी धंदर में कहीं बोल दिया उसी को उचाल करके पूरी तरह हमारी पार्टी को हमारे वर्जन को मानने कर तो यार नहीं है और खुद ठीक कि एक पूरा एको सिस्टम जो है वो इसमें लग जाता है उधर से ये प्रशने नहीं पूछा जाता कई बात या पूछने पर भी जवाब नहीं मिलता कि बीजेपी के गोशना पत्र में कहा है कि समयदान खतम करेंगे अगला चुनाव नहीं होगा यहां वन नेशन वन ए जाएगी वो कहीं नहीं लिखा था कहीं लेकिन वो भ्रहम फैला फैला कर फैला फैला कर चीजर जो है वो खराब की गए आप जब इस बार यह कह रहे हैं बार बार कि मोधी मर जाएगा लेकिन धर्म के नाम पर आरक्षन नहीं आने देगा ये बड़ी स्ट्रॉंग लाइन है और हमने पाडशाला में दिखाया था कि आप ये आज से नहीं कह रहे हैं आपने गुजरात के सीम रहते वे भी ये चीज जग जाहिर की थी आपको क्या खत्रा दिखता है अगर धर्म के नाम पर आरक्षणा या मुसल्मानों को आरक्षण म मोदी मुद्धाही नहीं है जिस समय संविधान बन रहा था देश के गणमान लोग संविधान सभा में वैठे थे अग्टर राजेंद बाबो बाबसाभा में बेट कर पंडित नहरूपरम कर सब पैठे ते उसमें तो को रशरी बजेभी वाला सब उसे में तो सवाल ही नहीं था ऐसे और सभी संप्रदाय के लोग बैठे थे और समने मिल बैठ करके लंबी चर्चा के बाद नहीं किया कि भारत जैसे देश में धर्म के आधार पर आरक्षान भारत के नुक्षान करेगा यह लंबी सोर्च के लिए ठीक नहीं है जहां तक सामाजी की वबस्ता पिछले सैक्ड़ों वर्षों में समाज में जो विक्रूतियां आई जिस पकार से छूत अचूत का भाव पैदा हो गया उन्च नीच का भाव पैदा हो गया और एक पकार से समाज एक बहुत बड़े वर्क के साथ जन्म के आधार पर अन्या हुआ तो प्रायस्चीत करना जरूरी था, और उसमें ये सुजाओ निकला और ये ये निरने भी सनातिने ने किया है, संभिधान सहबा में जो लोग बैटे थे सब सनातिनी थे, जितने बैटे थे सब सनातिनी थे, नहरुशी जैसे कुछ आपकाइद हो सकते हो, जो आपने आपको उससे उपर मानते हो लेकिन जादातर वही लोग राजेंदर बबु ठीका करके बैठते थे ऐसे लोग बैठते थे उन्होंने निर्णे किया था कि हमें यह प्राइश्चेट करना है आरक्षट दे रहा है और इसलिए मैं उस भावना से जुड़ा हुआ हुआ हूं मैं सम्विधान क भावना के विरुद्ध धर्म के आधार पर अरक्षट है इसका मतलब यह नहीं कि मुसल्मान को बेनिफिट नहीं मिलेगा जैसे हमने जब पर्लामेंट में दस परसंड का किया रक्षट कि सामाने जाती के गरीब लोग हैं उनको कोई जगड़ा नहीं हुआ किसी का लूटा नहीं चोरी नहीं कि सामाने वरक के चाहिव ब्रामिन होगा बनिया होगा उसका बेटा भी अगर वो गरीब हिबादा है उसको मिलेगा उसमें मुसल्मान समाज के भी जो अरक्षट कहीं मिलता नहीं है उनके भी गरीब लोग है उसमें हगदार है मतलब हक नहीं छिन रहे है मुसल्मान को नहीं देंगे ऐसा मैं नहीं किया रहा हूँ मैं कहता हूँ दर्म के आधार पर रचना नहीं हो सकती है इस देज में गरीब है तो हिंदू हो मुसल्मान हो इसाइव हो पार्षी हो कोई भी हो सबको benefit मिलना चाहिए जहां तक आधिवासी और दलीत का सवाल है इसके पीछे हजारों साव का इतिहास पड़ा हुआ है और इसलिए वो एक special कारण है और जो समिधा ने सही निर्णे किया बाबा साब अंबेटकर ने सही निर्णे किया और जो आज भी देश उसका रिस्पक करता है हर political party रिस्पक कर यह धर्म के आथार पर भूट में इनके खेल जो खेले जाते हैं अब उन्होंने इस बार मैनिफेस्टों में कहा है कि हम ठेके देंगे वो ठेके इस प्रद्दती से देंगे कि यह देश कैसे चल सकता है ठेका दिया जाता है उनकी शमता है कि नहीं रिसोर्सिज है कि नहीं एक्सप्रियंस है कि नहीं ट्रैक रेकॉर्ड है कि नहीं सरकार के कामों को करने यह सारे चीजे देख करके ठेका दिया जाता है अब आप कहते उसमें भी आरक्षन होगा और सब्सक्राइब तो इसके बदले में जब लोग कहते हैं कि मुसल्मान विरोधी हैं वो कहते हैं कि मुसल्मानों को इस देश में डराया जाता है हैं मोदी इस औरफ हैं हिंदु-मुसल्मान करते हैं जब चुनाव होता है जब अब स्वाzh'd हमारा सवाल है यह सीद्ध करें कि यह हमारा जैसे मैंト रहता हूं बैढ़ सेट्यूरेशन में जे करना है सरकारी ओजनाव का सेट्यूरेशन बड़लब गाउं में 50 लोग है जिनको गर मिलना चाहिए बड़लब 50 को 50 को मिलना चाहिए फोटी ने इनको नहीं बतलब उसमें सब समाज आजाएंगे सब धर्मा आजाएंगे आप जब 100% की बाग करते हैं तो सामाजी ग्णाए की एक गारंटी है सेकुलरिज्म की गारंटी है मोधी हर काम उस प्रकार से करता है कि वे सब को सब मिले इसके लिए करो अभी में मैं पॉब्लिक ली कहता हूँ कि हमने चार करो घर बनाए अब कुछ परिवार है विस्तार हुआ उनका तो उनको एक घर की जरुत है तो राज्यों से मुझे कहा जाता है सहाब अकर कुछ और बकान हो जाए तो मैंने कहा चलो भी तीन करोड और हम प्लान करते हैं मुझे काम करना है अगर कहीं कोई नजर आ जाएं कि अभी घरब मिला नहीं है नल से जल मिला नहीं है गैस का कनेक्शन नहीं मिला रह गया है तो आप उसकी चिठी मुझे लिख दीजिए और उसको मेरी तरफ से कह दीजिए कि मोदी की गारंटी है कि तीसरे टम में मिल यह तो इंटी मुसलिम जब कहते हैं कैसे लगए नहां मुसल्मान के विरोती है और हम्मारा कामी नहीं है जहां तक गाली देते हैं यह नेहरू के जमाने से इस प्रकार की गाली देने का दूसरा पहले गाली देते थे क्योंकि उनको कम मैनत में ज्यादा मुनाफे वाला काम था जमाने से पहले गाली देते हैं तो आप मुदर्शमान के मित्र बन जाते हो कुछ किये भी ना तो बुफद में फायदा मिलता है तो इसलिए होना यह एक भाय का बाताउन बना करके फायदा लेने के लिए दुकान चलाए रखिए मुसल्मान समय समय जब समय दार है जब मैं त का देता हूं तो उसको लगता है या इसलिए उनको ज्यान भरभ फ्यायन के लिए बिना सरपैर के जुड बोलने पड़ रहे हैं प्रिदानमंद्री जी इसमें चोटा समय एक सवाल और जोड़ रहा हूँ, कि इसमें कोई दोराय नहीं कि आपकी किसी योजना में हिंदू मुसल्मान हुआ, घर मिलना है, गरीब को मिलना है, वो गरीब कोई भी हो सकता है, लेकिन 2002 से आज 2024 हो गया, हम और आप किसी समान को ख करने के मैं करीब करीब 25 साल हो गए मुझे, एड़ ऑफ दे गवर्मेंट के नाते हैं, और गुजरात में आपको मालूम होगा, साइद, अठारावी सताब्दी है, उन्नीशफी सताब्दी से रेकॉर्ड अवेलेबल है, दंगे गुजरात में होते थे उसका, दस साल में साथ साल दंगे होते थे, दोजार दो के बाद गुजरात में एक भी दंगा नहीं हुआ है, गुजरात में मुसल्मान जो हैं, आज बीजे भी, वोट देना दे रहें, दूसरा, मैं आज पहली बार कह रहा हूं, मैं कभी पहले कभी इंविश्चर को ले आ, मैं मुस्लिम समाज को कह रहा हूं, उनके पड़े लिखे लोगों को कहता हूं, कि आत्ममंत्थन करिए, सोचिए, देश इतना आगे बढ़ रहा है, अगर कमी आपके समाज में महसूस होती है, तो क्या कारण है, सरकार की व्यवस्थाओं का बेनिफिट, कॉंग्रेस के जमाने में, आपको क्यों नहीं मिला, क्या कॉंग्रेस के कालखण में, आप इस दुर्दशा के शिकार हुए हूँ क्या, आत्ममंत्थन कीजिए, और एक बार तहे कीजिए, ये आपके मन में जो हैं, कि सत्ता पे हम बिठाएंगे, हम उतारेंगे, उसमें आप अपने बच्चों का भविश्खाराब कर रहा हो, मुसल्मान समाज दुनिया में बदर रहा है जी, आज मैं गल्ब के देशों में जाता हूँ, इतना सम्मान ब यहां में योगा की बात करो, तो आप यह चला दे एंटी मुसलिम है, मैं गल्ब के देशों में जाता हूँ, इस सारे अमीर लोग मेरे साथ बैठते होंगे, लंच या डिनर में जुरू मुझे योगा के विचे में पुछते हैं, कि मुझी जी इसका special official training लेना है, तो क्या क परिवाद करता हूँ, कोई कहते हैं, मेरी पतनी इंडिया जाती है, योगा सिख रहे हैं, मुसल्मान समाज से आगरपुरव कहता हूँ, कम से कम अपने बच्छों की जिन्दी को तो सोचो, अपना भविच्छ तो सोचो, मैं नहीं चाहता हूँ, कोई समाज बंधुमा क्योंकि कोई डरा रहा है कि दूसरा अगर आप बैठना उतना शुरू करोगे भाज़बा वाले आपको डर वाले लगते अरे जाउनों पचास लोग बैठ करें बाज़बा गारा में एक दिन बैठे रहो निकाल देंगे कि आपको अब दे कि क्या चल रहा है कौन निकाल देगा आपको कप्चा करून जागे भीज़बी कर लेंगे कौन रोखता है आपको प्रदान मंद्री जी जो अब हम फेक नेरिटिव की बात करते हैं जिसमें कई बार मुसल्मान भी फस्ता है कई बार ऐसा कई बार तो मैं अभी नाविका जी से हम लोग बात कर रहे थे कि आप शायद वो वेक्ति हैं पॉलिटिक्स में जिसकी छवी बाहर सबसे गलत पेश हुई हुई है आपसे मिलने वाला आपको जानने वाला अलगी जानता है और बाहर तो अलगी दुनिया है यह फेक नेरिट जब अमिशा जी का एक फेक वीडियो फेलाया गया आप लोग काफी उसको लेकर अग्रेसिवली आपने का कि यह बहुत गलत हो रहा है इस पर आपका रियाक्शन पहले से अलग था बाकी के जूट से ऐसा क्यों और यह क्यों मैं ऐसा नहीं है मैं आपको बताता हूं मत्यप सब्सक्राइब साहब पूरी रात सो नहीं पाए रात को ही मुझे एफायर करनी है बोले मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ है मैं राजनिती से मेरा कोई लेना देना नहीं मैं बोले दूर से नमस्ते करता हूं दुखी थे बहुत मद्धब देश में एक्शन लिए गए उन लोगों पर तो ऐसा नहीं है कि पहले प्रयास नहीं हुआ है और मैंने जब दिवाली का बीजेपी के कारले में गेट टूगेदर था मैंने डीप पर लंबा भाशन किया जान मुझ करके किया था उद्धिन और मीडिया को यह सम्मेंने कहां थे बहुत बड़ा संकट में देख रहा ह मैंने मेरी जी ट्वेंटी समिट में सबने चिंता व्यक्ति हमारा वीडियो कांफरंस में से समीट उसमें मैंने कहां यह सब कह रहें सॉल्यूशन दिया मैंना कहां हरे के उपर एक कि मैसेज पहले आना चाहिए यह जनरेटेड कंटेंट है आप उसको उस रुप से देखिए यह उस पर स्ट्राचूटरी बॉर्निग आना ही चाहिए कौने में नहीं में में आना चाहिए जैसे आप लोग नहीं कभी चला दे फर्स्ट है किसी नियूस के तो आपकी बिच में चलता है ना वैसा मोटर बॉटर माग रहे हैं अच्छी इस दुनिया सब परिशान है जी सब कोई परिशान है अब कुछ भी बना सकते हैं किसी के लिए लेकिन क्या यह इतिफाक है कि ज जो कि एक आत्म विश्वास खोच चुके हैं यह चुनाम का नहीं है जनता के साथ उनका कोई कनेक्टिंग यह हर चीज में को जूट होला पड़ रहे हैं अब में जोट बोले हैं जैसा वो किसाना अंदुलंग में जूट बोले हैं जैसे वो हमारे कोई भी निला हो हर प्रक करता है कि इतो होता ही चला जा रहा है तो रोक तो सकते नहीं है खुद कुछ करने ही सकते तो फिर आप कंफ्युजन पाया करो जूट प्रकर पाला कर सकते हो तो यह उन्होंने खेल शुरू किया अगनीवीर पर दूला सब मैंने काना कोई विश्य ऐसा नहीं जो देशित का हो वो दे उसकी चर्चा कभी की नहीं उन्होंने स्टडी किया नहीं कि इसे ने पकड़ा दिया उनको लगता है इसे लोग भड़केंगे वोट मिलेगा और उनका इरादा है बढ़काना और अब वो पूरी तरह फरजी बातों पर ही दिर्बर है फरजी नारों पर दिर्ण है यह हाले हुआ अब यह जो फरजी खेल चल रहा है फरजी वीडियो के सारे चुनाव जीतने की कोशिशी देश में कभी नहीं चल सकती जी और मैं मानता हूँ जमीन की स्थिति बिलकुल आ रहा है जी अब यह कभी EVM को लेकर क्या फरजी चलाते कोई मुझे बताएगी लोग मुझे कहता है कि मोधी इतनी मैंद क्यों करते हो कभी तो सोचो हो अगर EVM मेरे हाथ में होता तो मुझे यह में मैं टोकरणियम करके चला हाता है मैं दिन रात मर रहां तूट रहा हूं देश की जनता के बस को जा रहा हूं ठरी Son अपर से कहते हैं कि आप ताना शाह हैं आप पूतीन बाबा हैं आप ताना शाह हैं इस तमाम तरह की चीज़े चाहिए और ये ecosystem ecosystem सिर्फ भारत में नहीं है यहां से लेकर विदेशों तक एक ecosystem चलता है जो कहता है आप पिटलर हैं आप ताना शाह हैं आप आएंगे तो यह बदल जाएगा चुनाव नहीं होंगे इन सब चीजों को आप कैसे देखते हैं कि अजेंसिया भी आपने कंट्रोल कर लिए तमाम चीक मिनिस्टर आपने जेल में डाल दिया है मन सुरेन को जेल में डाल दिया देखिए मैं बख़ा को अच्छा होगा विश्या अपने अच्छा निकाला है कि मेरे पाद जवाब भी है लेकिन मैं आप लोगों से आगरे करूंगा कि टाइमस न सब्सक्राइब आप पाट साला चलाते हैं पाट साला में बैठ करके यह ताना साही अब ताना साही में यह सो पॉइंट होते हैं चलो और फिर सामने कॉंग्रेस लिखो बीजेबी लिखो कौन सा हमारे बैठता है उनकी दादी ने क्या किया टिक मार करो मुदी की पार्टी क आप न्यूजरूम में आकर के सहकार बैठ जाती थी क्या कभी चर्चा करोगे टिक मार करो नहरु जी का पहला समसोदन क्या था समीधान का टिक मार करो इमर्जंसी के वक्त अधिक पत्रकार जेलों में कविता लिखते थे टिक मार करो आपका गाना पसंद नहीं आया अब जेल मडाल दिया उसकी शरकुमार सारे गाने बन कर दी है विपश्चेनेता जेल में पड़े थे कितने समय पड़े लोग पड़े थे कितने समय पड़े पड़े सरकार कितनी घराई इसाब लगाओ हमारे काम नहीं साल नौशना की जहार लेकर के पिक्रेग मनाते थे बताइए कौन से लिवकर से थी अब समझाइए मन माने तरह से लोगों को घरगीरा ना नस्बंदिया करवाई इस प्रकार से करवाई थी आपने गायतिर जीविके साथ क्या जुल्म किया था आपने अर्टि तरीके से निकाल लिए हंडेट पॉइंट और टिक मार किजिए जी मैं तो जालता हूँ एक सप्ते पर अपकी पांट साले चलिए और और मैं बानता हूँ कि सो में से एक बिंदू पर आपमें कहीं पर भी एक छोटा सा जम्स भी कि जो आरोप लगते हैं वह बाला जम्स नह करेट है हमारे रगों में नियोकरसी है वन्ना जो गालिया पढ़ रही है जिस पर गार का जुल्म हम पर हो रहा है चुप-चाप सहते जाले मजबूरी नहीं है दुनिया की सबसे बड़े लोकतंत्र का पूर्ण बहुमत के साथ दस साल से सासन बेदाग सरकार 13-14 साल का उसके बावजुद भी यह जितनी गाली गलोच को एक आत्मी सह रहा है एक शब्द बोले मिना सह रहा है इससे बड़ी देमोक्रेसी का पूरा प्रूफ क्या हो सकता है यह सवाल हम पूछते हैं न्यूजार्प की डिबेट शो में भी सवाल पबलिक का शो पर भी कि आप लो सब्सक्राइब करें कि आप तानाशा है वो भी आजाद घूंग रहे हैं तो पतानी कॉंट से टाइप का आप तानाशा है जो कह रहे हैं कि मर्जा मोदी पतानी कॉंट से तानाशाई है आप कुछ भी निकाल दीए जी मेरी मा को गाली देना नहीं छोड़ा है मेरे परिवार को गाली देना नहीं छोड़ा है ऐसे अब दरफाशा का उप्योंक आए लेकिन उन्होंने ऐसा डिक्टेटर का चित्र बना दिया उसके अंदर सारी गा परिजिए पेलात्रस संवाय बश्कार्जा препादीया तक मैंम no aire आति थोए रता कि मा गोंए घाल प्रप्र आंखें 북 ねhill тепo जो सब्नां रहते प्रणा कि अलkyo कोई सब्ना और माका मैंने पूरा नहीं किया मैं बहुत छोटी हैं मैं भाग गया था चला गया बहार तो उस प्रकार से मैं तो गुनागार को एक प्रकार से वो तो नहीं मानती है याश मैं माफी के साथ ये सवाल पूछ रहा हूं क्योंकि आपका कभी निजी भाव बहुत बाहर नहीं आता लेकिन क्या ये चीज आपके बैक आफ दा माइंड चल रही है सर जो आप लोगों से शायद नहीं बोलते होंगे कि 2002 के बाद ये पहला चुनाव है सब कुछ होगा लेकिन आपके मानिंग आप हर चुनाव के बाद उनका पैर चुने जा जो ऐसा है कि मैं तो कुछ मराज़िति में था नहीं अचानक मुझे को संक्रण का काम करता है तर्टाइजी का फोन आया कि विराथ को आओ काम है कि माट जी का पाहता है तो को बहुत में गुजात जाना है क्यों कि मैं अभी है इतने सारा देश वर का काम देखता हूं अ फिर भी गुजरात कि आप पार्टी का काम करी रहा हूं मैं और उसमें कुजरात का भी कभी करी जाक्रटिधिता हूं ने जी बहुत हो गया संगटान अब तुमको सरकार संबालनी पड़ीं अब मेने तो क्भ तो दूसरे दिन सुभेव अड़वानिची का फोन आए तुम कल अटल ची को मना करके आ गया है मुझे मालूम नहीं था मुझे क्यों बुलाया और मुझे कहा नहीं नहीं पुले आओ जरा बात करेंगे तो मैं अड़वानिची के रगा है सब दूर सब लोगों ने कई दुरों से चर्टा चल रही ती और यह सब का मत बना है के शुभाई का मत बना है इसलिए आपको जाना है तो पर मैंने अटल जी को फोन किया मैं का टल जी मैं आता हूं तो पहले में मेरी मा से मिलने गया और मा से मैंने कहा कि मा भै तुम सोचा भी नहीं था मेरी तो दुनिया लगती अब देख वापिस में आ रहा हूं गुजरात अच्छा बहुत तुम गुजरात होगे चलो अच्छा है उनकी खुशी यही थी के पास नजदीब और मुझे दो बाते कहीं देख भाएं गरीब की चिंता करना और दूसरा गुजराती में रिश्वत को लाज सब्सक्राइब कभी लाज मत लेगा शाहिए उस दिन के टाइम सब इंडिया में रिपोर्टर भी है तो यह तो मेरा तब से फिर बन आता जूड़ा वैसे तो मैं बड़ा कटॉप रहा को बाहर ही रहता था फिर मैं जब नामंकर करने गया पहली बार तो मैंने का चलो मां के पहर शुक्र कर जाते हैं मैं इमाने मुझे गुड़ के लाया थो तबसे लेकर करके मैं जितने नामंकन की है असरना मांकन के पहले मां के पैर चुने जाया चलों धे पहला मेरे जीनकी के चुनावं है जो मैं मां के पैर चुए बना जाउँगा लेकिन वर्म में एक भाव भी आता है कि आज 140 करोड़ देश की करोड़ों मात आए है उन्हों देख जिस प्रकार से मुझे प्यार दिया है अशिवादी है उन्हीं का स्मरन करके और फिर मागंगा तो है है गंगा मा गंगा तो है है तो कमी तो है पर देख रहा हूं कि करोड़ों मात आए शायद भावात्म गुरूप से मुझे हमेशा शक्ति देती रहेगी और देती रही है शायद आज जो लोग ये इंटर्वियो देखेंगे उन्होंने इतना भावुक होते वे शायद आपको कभी नहीं देखा होगा आपके सामने मा का जो भाव मैं देख रही हूँ मैं भी एक मा हूँ मैं समझ रही हूँ कि ये भाव क्या होता है आओ शायद शायद लोग ये भाव पहली बार देखेंगे क्योंकि आप थोड़े प्लेटीशन लगए विक्नेस्था विक्नेस्था जो भी है मैं गरीब की बाद हो कि दुख्यारों के बात हो तो मैं इमोशनल हो जाता हूँ अब मेरी मेरी विक्रेस भी है एक सारवजेन एक जीवन में असा नहीं होना चाहिए लेकिन अब मैं आर्टिफिश्यल जिनकी जी नहीं सकता हूं अब माहों की बात कर रहे थे कि करोड़ों माएं आपके साथ हैं एक और अगर अपना पित्री रण चुकाना चाहते हो तो नरेंदर मोधी को बोलते के जाओं आईसे हैं मां सब्सक्राइब बोलता हूं मतलब मेरे मन में एक समगर संसार है उसमें बच्ची भी है जी छोड़ी बेटियां है पर मां सरूप मैं बोल रहा हूं तो मैं मां कहते को प्रदान मंत्री जी लेकिन मैं एक दिमाग में एक सवाल आता है कि आप हर बार जब चुनावी रैली में जाते हैं आप कहते हैं कि भारत मेरे तीसरे टर्म में तीन नंबर की एकॉनमी बनेगा आप देश को आगे ले जाने की बात कर रहे हैं आप एक ग्रोथ ट्रैजेक्ट् पर डालने की बात कर रहे हैं आपको नहीं लगता कि एक इको सिस्टम होगा जो यह भारत की बढ़वुत्री को रोकने की कोशिश करेगा सिर्फ देश में नहीं बाहर भी और इनने कुछ लिंक नजर आता है कुछ मुझे लगता है कि यह विरोध जो तीवरता है इसकी उमर चार जुन तक है चार जुन के बाद नौन की हैसियत होगी नौन का होसला होगा सिर्फ और सिर्फ मेरे देश की ताकत होगी मेरे देश का सामर्थ होगा मेरे देश के लोकतंत्र का सामर्थ होगा मेरे देश के 140 करोर नागरिकों का सामर्थ होगा और दुनिया भारत के लोकत सांत्रीक सामर्थ को नए सिरे से देखना शुरू करेगी और यह जो भी है देख रहा हूं पूरी दुनिया भारत के चुनाओं को इंफ्लिएस करने के लिए कोशिश कर रही है जो कि उनको नहीं करना चुछी यह वो अपना उपीनियन नहीं दे रहे हैं अपना कॉमेंट नही कर पाएंगे भारत के लोगों के बहुत सी अंद्रूनी जो शक्ति होती हो बड़ी जबरदस्त होती है वह आपातकाल के चुनाओं के बाद देश ने देख लिया कि भारत का घरीब के मगए आदमी में भी लोकतंत्रस वतंत्रदा यह आदर्श क्या होते हैं उन्हें दिखा है तो यह वो फटपटा है अब उनको अंधरे में जाना ही जाना है जाना है एक काम जो आपने किया है जो हम लोग भी बाहर जाते हैं विदेश दौर आपता कवर करते हम लोग अभी यूएस गए थे तो मन बड़ा गर्ब से भर गया कि बाइडन साब के वाइट हाउस में म महमान को बुलाया है कि हमारे गर में मोधी मोधी के नारे लागर है तो यह एक सेंस ओप प्राइड जो आपने भारतियों के अंदर भरा और एक सेंस ओप प्राइड आपने हिंदूों के अंदर भी भरा है जिनको लगता था कि हिंदुत्व की बात करना कमिनल होना है मंदिर जाना कूल नहीं है यह सेंस ऑफ प्राइड जो आपने भारतियों में और हिंदुओं में भराए क्या यह आपकी आपकी सोच थी कि मुझे इसाब करना है मेरा मेरा जीवन ही इसके लिए है सवाल सोच का नहीं है मैं चाहता हूं कि जो भी भारत को प्यार करता है उसकी चमड़ी का रंग कोई भी हो जो भी भारत को प्यार करता है वो भारत पर गर्व करें और आन बान शाथ के साथ गर्व करें और समझ करके करें आगबंद करके करें मिरी अपेशा नहीं है और मैं हिंदुओं तक सिमित र अगर मैं जिरब हिंदूों में यह भाव भरू तो मैं पाप कर रहा हूं मुझे तो भारत को प्यार करने वाला दुनिया के किसी भी भूबांग में पैदा क्यों न हुआ हो वो मेरे भारत को प्यार करता है और मेरे भारत के लिए गवरवगान करे वो तो मैं पर दुनिया में आपने देखा होगा महात्मा गांदी के 150 साल होगी है 50 साल भी हुए थे 100 साल भी हुए थे दुनिया को पता तक नहीं चला मैंने महात्मा गांदी जी का सबसे प्रिय भजन बश्न भजन मैंने तै किया कि दुनिया के 150 देशों में वहां के टॉपों स्कलाकारों से ये होना चाहिए और किया दुनिया के 150 देशों के टॉपों स्कलाकारों ने एक गुजराती भजन मातमा घांदी का पुरिय भजन सारी दुनिया ने गाया मेरे देश के गोरों के लिए दुनिया को जोडना चाहता हूं, मैरे लिए उसमेद कॉछ किसके गोध में पैदा हुआ वो मुद्दा ने है पूरी दुनिया मेरे भारत का गोरों किम पूरे उस geri में यह जीता भी तो इसी के निए हूं योग दिवस भी आंतरा राश्ती योगां दिवस आंतराश्ती अन्तरा सोलर आलाइंस हर ठ्षेत्र में मैं एनवार्मेंट को ले करके हमको भी मैंने कहां वन अर्थ वन फाइंबी one future फिर मैंने का one sun one world one greed विजली के लिए मैंने का तो मेरी हर सोच में मैं ग्लोबरी मैंने हमारे तुन्द्रियान गया तो point का नाम मैंने शिव शक्ति रखा है अब शिव शक्ति से उसको किसी को तकलिव हो कि यह हिंदु वाला कहां से ले आया तो उनकी मजबूरी है मेरे देश से सहज निकले गाज़ शिव शक्ति से उपर से क्या हो सकता है जी और मुझे इसमे कोई शरम भी नहीं संकोच भी नहीं है मुझे गर्व है तो मैं गर्व से जीता भी हूँ लेकिन मैं किसी भी जाती धर्म संपरदाय रंग रूप भूबा कहीं से हो मेरे देश के गीद गाए दुनिया इसके लिए जो मैं पैदा हुआ हुँ जी अब देखिए हम तीन सो से ज़्यादा कला कुटिया जो चोरी की है अब पहले भी हो सकता था लेकिन हमने वह विश्वा दे और मैं मुझे आपके पत्रकार परिवार में से भी मुझे उनका कोई बच्चा विदेश पढ़ता था हुगा आज कल तो हमको युनिवर्सिटी में मोदी जी ने भारत को कुल बना दिया यह बच्चे बड़े कम से कम मुझे ट्रबल करता है मुझे कहीं ना कहीं ये देख कर तकलीफ होती है वो है कि जिस तरह का हम एक वाक्या देख रहे हैं प्रजवल रेवना मेंबर ओफ पार्लिमेंट रहे हैं उनके पिता जी उनके फार्म हाउस से एक महिला एक हेलपर मिली है कल और जिस तरह के 2976 विडियो की बात की जा रही है और वो आदमी भाग जाता है देश से इस पर हम क्या करेंगे क्या हम लाचार मजबूर है क्या हम वापस लाएंगे इस पर म्याए कैसे मिलेगा महिला हुआ पहली बात है इक कानून वाचा का पता है अगर बंगाल में इस परकार का खट ना होती है तो बंगाल की इस परकार जिंबर है डूसरा as far as as far as BJP is concerned as far as our constitution is concerned मेरा साप मत है कि ऐसे अत्याचारियों को जराबी बख्षा नहीं जाना चाहिए कठोर से कठोर से जा होनी चाहिए और जो भी कानूनी रास्ते हो उनका भरपूर इत्माल करना चाहिए लेकिन ये 2,900 या 3,000 या 5,000 जो भी हो एक दिन की दो होगी नहीं इसका मतलब तपका है जब वो इनके सरकार के भागीदार थे देवगोडाजी की पार्टी और कॉंग्रेस पांटनर पहते तपका है इसका मतलब उन्होंने सरकार में रहते हुए ये सारा इखटा करके रखा और चुनाओं में भी एक निश्चित समाज के लोगों का मतलब पूरा हो गया वो ब्लॉक वो का लिए रागा उसके बाद उसको भार लाना और उसको भी उसको विदेज बाहर भीड़ने के बाद भार लाना ये बहुत ही संकास्पद है खेल कि आप उपने राज्य से जाने दे रहे हो अगर आपके पास जानकारिया तो आपने वोच रखते हैं एरपोर्ट पर रखते आपने कुछ किया नहीं भारत सरकार को कभी इंफॉर्म नहीं किया आपने इसका मतलब ये उनका राजनीती खेल है और उनको मानूम है कि ये उनके कारकार के सरकार में जब उनके भागी जारी थी तब कहीं उन्होंने जमा करके रखा हुआ है मेरा मुद्दा वो नहीं मेरा मुद्दा है किसी भी गुनेगार को बक्षा नहीं जाना चाहिए हमारे देश में एक खेल बंद होने चाहिए वापस लाना भी चाहिए और उसको कड़ोई से कड़ी कारवाई होनी चाहिए कोई इपसेंट बढ़त नहीं होना चाहिए एक बड़ा मुद्दा जो इस चुनाव में बेरोजगारी और महंगाई की बात विपक्ष करता है कि महंगाई बहुत बड़ी हुई है और बेरोजगारी पर आपका जो रुख है कि पांक साल पहले आपने कहा था कि उसकी विश्व प्रस्नियता पर आपने प्रश्न उठाए थे क्या बेरोजगारी और महंगाई आपकी सरकार के लिए चुनावतित किया है लेकिन आवशक नहीं है कि चीजों को हकीकतों के आधार पर देखा जाना चाहिए अपकियोरेट स्वोर्स जो डेटा मिलता है उसको आधार आप जैसे पील एफेस का डेटा उस तो विश्वेस नहीं मानोगे आप पील एफेस के डेटा को तो विश्वेस हो गाए बेरोजगार इदर पिछले से हैं साल में सबसे निचले स्थर पर है उसी प्रकार से ग्राम में एकॉनोमी बढ़ी है ग्रामिन शेतर में बेरुजगारी घटी है ग्रामिन शेतर में एक्टिविटी बढ़ी है एकॉनोमी का सेंटर बनते जा रहे है ग्रामिन 2017 से लेकर के 2023 बीच लेबर फोर्स पार्टिशिपर्शन रेट पिछले दिनों से सबसे ज़्यादा बढ़ा है 2017 49.8 प्रतिशन लेबर फोर्स पार्टिशिपर्शन रेट 2023 में लगवग 58 परसंट हुआ है अब इसको क्या कहेंगे बेरोजगार इदर 6 परसंट ते अब करीब करीब 3 परसंट हो गया है इसको क्या रही के नारी शक्ति की भागेदरी लगातर बढ़ती जा रही है दस साल में दस करोड महला है विमेन सेल्फेल गूप में एक्टिव हुई है वो एक करोड लगपती दी दी और अभी मेरा लक्ष है तीन करोड लगपती दी दी का सब्सक्राइब करोड लोगों से ज्यादा रिजिस्ट्री दी वो तो एसे नामकार नहीं है वो तो कैस्ट मिलता है तब बनता है जी सरकारी नों के प्राइबेट जैब दोनों बढ़ाई गई है मुद्रायोजना लाखों लोगों को हमने बिना गारंटी लोन दिये और एक स्पेस खोल दिया हमने स्टार्ट अप जिए पहले की जमाने में 200-300 स्टार्ट अब ते आज करीब के सावालाग स्टार्ट अप से और टीयर टू टीयर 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 इंदर वो नेत्रूत्व कर रहें ड्रॉन का उख्षेत रहें इतना बढ़ा-बढ़ा है जी आज ड्रॉन जीवन में इतना उप्योगी हो रहा इतना बड़ा मैनिफेक्टरिंग से ले करके सर्वी सेक्टर तक आज कोई भी टीवी केमेरा वाला शादी वाला केमेरा वाला भी ड्रॉन वाले अलग ऑपरेटर रखता है ड्रॉन दीडी का मेरा कारिकम पूरे देश में बहुत बड़ कितना बड़ा उसर मिल रहा है याने एक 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 छेतर को हूं आगे बढ़ा रहे हैं और इसलिए मैं मानता हूं कि अब अपनम चाहिए सिख जी पर काम कर रहे हैं लेकिन अगर किसी को जूठी बोलना है तो इसका कोई उपाई नहीं है जीतने आउसर हमने पैदा की है वह पहले कभी नहीं हुए और जीतने आउसर के संभावना हम देख रहे हैं वह भी पहले कभी नहीं सोचा गया था मोदी जी वो कुछ पाकिस्तान से वीडियो भी आते हैं वो कह रहे हैं कि मोदी वहाँ भी प्रधान मंत्री बन जाए बिजली तो आएगी कम से कम लेकिन कुछ लोग हैं जिनकी तारीफ वहाँ के मंत्री कर रहे हैं है अब डिके महंगाई आप इंद राजां यू के समय देश में केतनी महंगाई है और मोदी के राज में किदि महंगा है हैं 2,014 के पहलए कंदी महंगाई थी यूजर चौध्य कि और आज तो युद्ध का समय हैं और अब हैरान हो जाएंगे मुझे दूख होता है कहने से लाल किले पर से पंडित नहरू का भाशन है आपको ओडियो और वीडियो दोनों मिलेगा उस बाशन में वो कहते हैं कि मैंगा इसलिए बड़ी है ताकि नौर्थ कोरिया में लड़ाई को दुनिया पर सीधा प्रभाव है क्योंकि वहां को चीजें हो है एने फूड फर्टिलाइजर एंड फ्यूल तीनों पर इस लड़ाई का प्रभाव है और तीनों महंगाई के मुल्बुत चीजें प्रदानमंत्री बृतें में बदल गया महंगा नहीं कर पाने क कि वजह से वहां लोग एक टाइम का खाना छोड़ रहे हैं महंगाई की वजह से नहीं मैं तो चाहता हूं आपके न्यूजवर में एक पूरा आप समय है कि इसी पर निकालिए जी और जानका लोगों को बलाए तू तू मेमा वालों को नहीं मैं पक्ता बताता हूं जी एक सवाल जो हमेशां पूछना चाह रही थी मैं आपने कहा जून चार के बाद सब कुछ थम जाएगा ये जो एको सिस्टम का जो चल रहा है और सुनने में ये भी आ रहा है कि पहले सौ दिन का कारिक्रम भी बन चुका है तो कुछ बताई और आप बार बार अपनी रैलीज मैं मैं आपको बताता हूं कि एक तो यह मेरा ऑ मिने स्वभाय से में बहुत एडवांश प्लाणिंग का मेरा जाफ मैं इसे säb है मैं दूब्लीटे टिवान बना हुआ है तो मैं बहुत पार दिश था-चरक बाद में कि क्या करना है मैंने यहां 14 में भी सोच के आया था 19 में भी मैं सोच करके बैठा था हूं देखिए हमें हमने जो काम किये है आप मेरा पहले कब देखेंगे तो आपको पता चलेगा तीन तलाग प्रजा हमने जो कानून बना था पहले कर दिया और अर्टिकल 370 हटाने का काम हमने कर दिया शुरू में कर दिया ईनि बड़ी समस्याओं से निपटना उसको पूरा करना है और में तीसरा के लिए मैं बड़े नीने चाहता हूं महत्वपुर्ण नेड़े करना चाहता हूं कोई तोड़फोर करने के नेड़े मेरे नहीं होता हुँ ची सो दिन का मेरा प्लान बिल्कुल रेड़ी है और मैं चार तारीक के बाद एक बीन भी समय खड़ाब करना नहीं चाहता हूं का मैं इतने अनुकुलता है कि मैं मेरे देश को एक रती पर नुक्शान होने देना नहीं चाहता हूं और इस लिस्ट में क्या पूरे देश में यू सी लागू करना भी है पहली बात है कि यूशीची का जो विशय है वो कोई मोदी का करकम नहीं नहीं वो को बीजे भीगा है भारत के संभिधान निर्माताओं ने संभिधान में कहा है जी ये लोग इतने सालों से कर नहीं रहे थे क्योंकि वोट बेंग की राजनीती उन पर सावार थी यूशीची हमारे संकल पत्र का हिस्सा है दूसरा इस देश की सुप्रिम कौट ने कम से कम दो डेजन बार कहा है कि भारत में यूशीची करो और ये देश में देखना चाहिए गोवा में अल्लेडी यूशीची है मेरा देश चल रहा है गोवा में सबसे ज्यादा माइनोरिटी है फिर भी यूशीची बहुत बढ़िया तरीके से चाहिए उत्राखन ने बहुत अच्छे दिशा में कदम उठाए हैं तो एक के बाद एक प्रहोग है हम थोपने वालों में से नहीं है जी हम इवाल कर रहे है वानका रावें लस्यों क्यान इलेक्षण वर्कारव चुनाव की त्यौर्टारी स मुझा यह क्रता ही नहीं हो कि अज़ादी के सो साज़ पो जाए तब देश कहाँ हो और यह रात व रात नहीं होता है जैसे मैंने एक इस बार बैजेट में वाक्य बोला है अब जो ट्रेलर और आगे कि आप पूछ रही हो ना इस मिलेगा आप मैंने बजेट में वाक्य बोला है कि हम देमोग्राफिक को ले करके एक कमिशन बिठाएंगे है अब यह क्या है कि दुनिया के बहुत से देश परिशान है कि वहाँ पर एजिंग के करण बहुत बड़ा पॉपुलेशन अब डेमोक्राइब का एक रूप है मैं नहीं चाहता कि 2047 में मेरे घर देश में जो बुजुर्ग लोग है उनके लिए कोई प्लाणिग नहीं हो आज हम युआ है कभी तो बुड़े होंगे तो इस सरकार का काम है अभी से सोचे में बहुत सोता हूं कि आज आप जो नौजवान है वो 2047 में जब बुड़े होंगे तब आप असाहता नहीं हो इसके लिए प्लाणिग अभी से होना चाहिए मैं इस लिए पूछा क्यों कि कर लोग यह सोच के बैठें कि इस बार तो गया हुआ है मामला 29 में मोधी जी हटेंगे फिर हम आइन उनका चांस है मैं राजनीती में कौन आए कौन जाए कोई देश ऐसा नहीं होना चाहिए जो किसी व्यक्ति के अधर पर चलता हूँ जी मैं मोधी के अधर पर देश चले यह मोधी कभी नहीं चाहेगा ऐसा मेरा देश यह मेरा देश तो बहुरतना वसंद्रा है जी यहां तो अनेक रत्त प्यादा होते रहे हैं आगे भी होते रहने वाले हैं और देश आगे चलने ही वाला है लेकिन इस प्रकारते माला जपने से कोई अपना भविशन नहीं बढ़ा सकता हर एक को अपना भव इतना चाहिए जन्ता के सुक्दू के साथ ही बनना चाहिए और वेकेशन थोड़े कम करने चाहिए बहुत सही कहा आप ने आपके कोई पॉलिटिकल पर्सनल बकित लिस्ट होती है सबकी कुछ जो हो गया जो सबसे आपके दिल के करीब था कोई एक चीज ऐसे बताईए कि वह हो गया तो वह मेरी अचीवमेंट मुझे मैसूस होती है और बज क्या गया मैं मैं मेरा काम का जो स्टाइल है न वह एक बड़ा ही इंट क्रियंसिव होता है कि टुकड़ा में नहीं होता है लेकिन मैं जब उसको बहार लाता हूं तो वह प्रोग्रेसिव अन्फूल्मेंट होता है जैसे मैं कहूंगा चलो भाई सबके बैंक अगाउंट खोलो मुझे आथ हमें 2014 में नहीं नहीं आया और जंदन एकांट का मैंने तो हमारे अरून जेटली प्ले परिशार हो गए क्योंकि वह हर तीसरे दिन मॉनिटरिंग करने लगा कि कितनी बैंकों ने किया बैंक वाले जोगी जोपड़ी में जाते हैं नहीं जाते बैंक वाले रेड़ी पट्री वालों को पास जाते हैं अरूर जिर का पूए यह तो सौ दिन में काम पूरा करना है लेकि तब दुनिया को लग रहा था यह तो जन्दन एकाउंट खोल रहा है अजब बैंक वाले मेरे जगड़ा कर रहे तक सब स्टेशन दी का परसा तो मिले मैं कुछ नहीं मिलेगा जीरो एमाउंट से एकाउंट खुलेगा तब आश्य होता था लोको जीकी वही जन्दन एकाउंट करो ना कि सब्सक्राइड खोला से जोला है 7 क्लीक दुनिया का इंधिया था लिए च्टेशन इंपाड़ा पुनिया की तो लुकी गड़ी और बाहर के जितने देश से लोग आए उन्होंने वो डिजिटल वह भी देखा तो यह करता हूं लगता है यह करते हैं लेकि समय नहीं करता हूं तो नहीं कर रहा हूं पर कुछ कभी परस्में मैं सिंपल बताता हूं कैसे होता है मैं गुजराथ गया मुक्य मंत्री के नाते हूं और मेरी पहली सच्चिवों के साथ मिठें थी तो समय हमारे शिक्षा सच्चिव मिश्चर माकर करके थे तो माकर ने कहा गलड़ चायले देश में हम 20 नंबर इस दो मैं चोग गया गुजरात जैसा राज्च गलड़ जू und इसनेमर मेरे में चिपक गया धर पहली मिटिंग कर फिर हर वर्ष जून महिने में 44ड़ एश्च कर तेराध चौदा पनरा जून तीन दिन गाउं मैं रहता था कि उस्काव में जाता था जहां मिनिमंम गल चले जुगेशव है और मैं तीन दिन में फांच गाउं करता था उन पांच गाउं में घर गड़ जाना और मैं विक्षा मांगने और मुख्यमंतिके नाते तीन दिन भिक्षा मांगने ना मांगने यह बरा नियम था और बच्चीयों को मैं स्कुल ले जाता था लोगों को लगा था चलो बोदी जी बच्चो लेकिन मैंने उस काम के लिए डेट लाग नए टीचर भरती किये उस काम के लिए मैंने धाई करना शुरू किया फिर मैंने गुनोच सब शुरू किया उसमें फिर तीन दिन दिवाली के बाद देता था जिसमें क्वालिटी ऑप एजुकेश्व है यानि पहले तो लगा कि यहां तक पहुंचा दी तो मेरा काम करने का तरीका यह है कि मैं चीज को कहीं शुरू करता हूं तो समझ लीजिए कि मैंने बहुत लंबा सोच करके आया है जब मैंने योगा की बात कहीं तब लोगों का लगा जैसे हर दिन मनान के बात आती वैसे है क्या मेरे जीव ऐसा नहीं था जी दुनिया में एक विमेंडे के सिवाए कोई भी ऐसा डिय नहीं है जैसे योगा डे है प्लेटफ़ॉम में विमेंन डे पकड़ गया है योगा डुनिया और्टेट में तो आब योगा के साथ मैं आयूरुवेत ले आ रखा याने आप देखें चीज में छोड़ता नहीं हो आपके जो विरोधी वो इसलिए घबराते भी कि अभी यह निकरा है इन्होंने आगे क्या सोच रखा होगा और विरोधी यह भी सोचते हैं कि इतना कॉंफिडेंस के चार जून को यही रिजल्ट आएगा जरूर इवी एम में कोई चिप डाला मोधी चिप ऐसा है आप कुछ भी कि यह उसका आर्थ यहीं निकालते हैं को इतने डरे हुई है जी कुछ लोग होता है ने जो दिवार पर थोड़ा सा बहुत दिखता है किसी उसमे क्या करोगी मैं मुझे नहीं कुर्स इंट्रोडिश करने पढ़े हैं लेकिन आज आपने बहुत-बहुत धन्यवाद पाट्शाला में बहुत सारे अध्याय देश के खोल दिया और यूजार का भी अजेंडा सेट कर लिए लगा दी मुझे आपको पाट्शाला अटेंड कर लिए कि इतनी बाद अच्छा लगाऊ घंक अजने इधाया आपका यूजाबर हो अपाट्ट शाला हो उसने काम अलग लेखला ये थीच है कि लेकिन आपने भावुक होकर और देश को आगे ले जाने के लिए जो लेकिन आपने हमें इतना समय दिया और इतनी बेबात तरीके से आपने मुझे जी सवालों से कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होता है लेकिन मैं देख रहा हूं आप लोग बहुत प्रेशर में रहते हैं बेडिया में ये की को सिस्टिम ने इतना प्रेशर बना दिया है कि आपको भी उनके दवाओं में उनकी भाषा में सवाल पूछने पड़ते हैं और उसके कार देश के लिए जो जरूरी सवाल होते हैं वो आपके भी छूड़ जाते है इको सिस्टिम ने इतना दवाओं पैदा कर दिया है कि आपको भी उसी लाइन पर जीना पड़ता है और आपको भी लगता है यार कहीं आउट्डेटर हो जाएंगे तो मैं तो चिंतित हूं कि देश के मिडिया को भी नूट्रल रहना कितना मुश्किल हो जाएगा और या तो उनकी भाषा बोलो या तो घर चले जाओ बना गाली की चुनो यह यह हाल करके रख दिया यह अपके पूरे एक छेतर में और दूसरा देश में पहले पत्रकार इतना है ले पत्रकार अख़बार आता था वह बानता है पत्रकार उसकी एक वैल्यू थी आज सोचल मीडिया से उसको वो जानता है कि ये वो वेक्ती लिख रहा है मदलब फिर उसको लेख नहीं दितना है उसका ट्वीटर यादर दा जा उसकी दिए सोज़े दे लिखे गई तो वैल्ली खतम हो गई वैल्ली खतम हो गई लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं कि वैल्ली सिस्टम क्योंकि तीस साल पक्त्रकारिता में हर फेज देखा है छिर मैं बताता हम आप दबाव में जी रहे हैं इसमें आपका कोई दोस नहीं है आपको भी हाने से आयता होगा पका रहता होगा दो सवाल तो ट्रेड़े पूछने पूछने वन्ना यह मत क्यों कि क्यों कि इसी में इंट्रेस है कि मोदी को आपने फसाया कैं नहीं फसाया इसी में इंट्रेस अगर फसाया तो इंट्रिव अच्छा नहीं फसाया तो friendly बिल्कुल इंतजार रहेगा दोहजार साथ में भी आपने चुनाब के बार मुझे दिया था तो इंतजार बिल्कुल थैंक यू रभाष्कारविश्ट